तो हेलो एविडियो तो इसमें से कुछ पिशे जो है हमारे इस मोंचा टैंक के लिए हैं यूश पिशे जो है हमारा जो अगर आप हमें हमें पहले से फॉलो करते हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं हमारी ओल्ड वीडियो देखे तो आपको पता होगा कि हमारे पास एक तूफीट का भी एक टैंक है इसके अंदर हमारे हमने बंजार रावाना रखी थी कोई भी न्यूव फिश लेकर आते हैं कभी इस टैंक नहीं रह पाती है तो इसको पढ़ी में डाल दे या फिर हमारे तूफीड का टैंक है वह जब हम ने हमसमें से बंजार रावाना निकाली थी वह टैंक जब से वैसा का वैसे ही पड़ा है विए तो अब आपको बताएंग पर हमने इंस्साग्राम पर पूचा था आपको कौन से फिश इसके अंतर रखना चाहिए तो काफी लोगों ने कमेंट्स किया था हमको डीम भी किये थे के ये फिश रखो ये फिश रखो तो हमने सोचा कि चलो फाइनली हम उसके लिए कोई फिश ले लेते हैं तो सबसे पहले दाव आपको बजा देते हैं कि हमने ही जो हमारा जो मॉट्व अनट गलन के टैंक या मॉंस्टर टैंक है उसके लिए उसके लिए पौन सी पॉंस्टर तो यह आप देख सकते हैं यह हमारी मॉंस्टर पिशेस है यह पीकॉफ बाज है एप शायल आपको दिकरा होगा यह अजूर पिकॉफ बाज है इसका साइज है और मॉंस्स सेवेट तू एंचेस का साइज इसका है प्रीआपने दो कि लिए कर आया है कि ऐसे तो सब्सें में जो है इसी हम ये पिकोग बास को हम जो है हमारे टैंग में डालेंगे इसको पहले से एकले में एकलिमेंट कर दिया खिर के दीके जो है अब हुआ तो इसके लिए भी थोड़ा से टेंशन है हमने बड़े साइज का मिलता पाड़ वह तो यह हमें एग्रेज साइज का है में को लगता तो नहीं कोई प्रॉब्लम है क्योंकि यह लोग बहुत पास्वीम करते यह हमें हमेशा से लेना था अपने हमारी स्टार्टिंग की सबसे वीडियो में था हमने चुटे-चुटे दो लेकर रहे थे तो उसको हमारे जो बंजारा डर्वाना थी वह खा गई थी तो चलिए सबसे पहले हम जो हमारा प्रिकोग बास है उसको इसमें एड़ करेंगे एड़ उसके बाद हम आपको बताएंगे कि हमने हमारी जो आपको बाद हम एड़ कर दो लेकर आए तो चलिए सबसे पहले हम जोटे हम जोटागे झाल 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 तो अब आप ने देखा के ये इतनी बड़ी साइज होने के बाद भी शिक्स्टू सेवें इंचेश होने के बाद जीटेश करे बाद और सेब वाले से बाद के इनदी बड़ी से बाद के बाद east झाल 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 कर दो तो जैसा कि । आपने देखा कि हमने जो हमारा ठायंक के पूरा क्लींग किया उसको अमने इसको इसको छोनिंग के प्लीइ सब साफ किया हमने एंट यो यह सके अंदर हमने उसके पूराना मैं बोन बोले हैं मैं जोग भी मैं टैंग निया पाने जब भी डालता हूं तो उसके लीज़ाइब ही जब्द भी डालता है कफी लोग बुछ ज़रूरत नहीं होती है फ्रेश वाटर फिश मुझे व्हा थे अर्ट यह जहें होता है यह नमक दांद दरू नहीं नहीं है डिल तो उसके अंदर थोड़ा सी बड़ा नमंग खड़ा नमंग जो भी बुलते हैं वह सब आप जैसे मेरा टूफीट का टैंक है तो उसमें मैं ऐसा मुठी बरके उतना डाल देता हूं अपने अंदाजे से थोड़ा थोड़ा उसके हिसाफ से डाल देता हूं अपनी तो तो अपनी यहां प्रेश वाटर पानी वारा नल से डारेक्ट वारा एंड जो हाफ वाटर का हमने हमारे चो बार टू तू अन्रड गलन्ट टैंक के हमारा वह उसमें आधा पानी उसमें से डाला है इसके अंदर ताके जो एकदम नयू नहा जाए फिश को शॉक ना कमी हो गई थी तो इसके लिए हमने वो वीडियो में बता नहीं पाएंगा उसको टैंक में डाल दिया है तो उसका आपको बताएंगे तो उससे पहले आप देख सकते हैं सबसे पहले है हमको के गोल्ड फिश एड़ करो यह तो हमने फाइनली लेकर आ गया औरंडा यह इंपोर्टेड है काफी अच्छी कॉलिटी के एंड काफी बड़ा साइज है इसका क्रीबन थ्री फॉर इंचेस के साइज है इनकी सिर्फ बॉड़ी की तो अभी तो प्लास्टिक में है तो आप उससे पहले आप यह देख लीजिए इसके साथ में हमने यह दो बोल्ड फिश और मंगाई है अब देख सकते हैं इनका भी साइज काफी ज्यादा बड़े है तो इनको थोड़ी ऑक्सीजन की कमें हो गई ते जिसकी विए से हमने फॉरन बैक में से निकालकर हमने टैंक में डाल दिया ताके ऑक्सीजन मेले उनको तो चलिए यह जो फिशेस हैं इनको भी एड़ करते है हमारे टैंक में इनका भी जो है एक लिवत हमने पहले ही कर लिया है तो अब हम डिरेक्ट पीश जो है हमारे टैंक में आ लिए वाओ ले लुकिं सो क्यूट आप साइज देख सकते हैं कितने ज्यादा बड़े साइज के यह लोग इनके लिए दो टैंक भी छोटा बड़े हैं कर देखेंगे दूसरी वाड़ी पर एड़ करते हैं कि अ कि इसका साइज थोड़ा छोटा हो गया है हमने एक्चुली में देख के नहीं मंगाए था हमने बस और दे दिये थे वह आ गई हमको तो हुए इसका साइज थोड़ा सी छोटा है बन ज्यादा परक नहीं है थोड़ इसकी ज्यादा ब्रॉड है इसकी थोड़ी सी स्ट्रेफ है बाकि मसलियां तो अभी जो है काफी ज्यादा स्ट्रेस में सब बैड़ गया है निचे हमको ऑक्सिजन की बहुत कमी हो गई थी तो हमने जैसे हमाने पैकेट खोला दो देखा हमने वो दोनों भी जो आमारी में कैसी लगा आपको यह टैंक का हमने कुछ डेकोरेशन नहीं किया क्योंकि इसके अंदर कुछ देकोरेशन करें तो और चोटा हो जाएगा तो तो लाव रोक्स वगरा रखे थे तो लावा रोक्सम्ने इन्काल दिया क्योंकि बहुत कम स्पेस बची थी फिश को जगा नह के फॉलो नहीं किया है तो प्लीज फॉलो कर लिजिया हम जो इंस्टाग्राम की लिंक है वह हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे तो बस आज की वीडियो में इतना ही था तो अभी आगे जो भी अप्डेट रहे हमारी के बारे में जो हमने लिया है वह फीडिंग लेना है उसके देना एक लेता है नहीं लेता है इनको भी फीडिंग देना है तो यह सब चीज जो हम इंस्टाग्राम पर अप्डेट देते रहेंगे तो प्लीज हमें महां फॉलो कर लिजिए एंड ऐसी अगर यह वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज हिट दा लाइक बटन अगर आपने में चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यू प्लीज सब्सक्राइब प्लीज है झाल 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 झाल